गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, इस समय सभी सोशल मीडिया साइट्स को देखिए तो वो खुशियों से झूम रहे हैं और ऐसा लग रहा है और ऐसा है भी कि सत्तर साल बाद एक बार फिर से भारत को वास्तविक आज़ादी मिली है, क्योंकि कुछ ऐसे कानून, कुछ ऐसे नियम भी भारत पर बेवजह थोपे गए थे जिनकी वजह से हमारा देश आज तक नुकसान सहता आया है और आज शायद कुछ कम हुआ है और इसकी खुशी आप सोशल साइट्स पर देख सकते हैं। लाख रोक के बावजूद भी ये सब अपनी खुशी को रोक नहीं पा रहे हैं। और आपने देखा होगा ये सभी PVR Study के ग्रुप्स में आ रहे थे। कल एक दो नए ग्रुप बनाए गए थे, उसमें जैसे ही ग्रुप बना दो सौ छप्पन लोगों को ऐड किया जाता है, दो सौ अट्ठावन लोग नहीं ऐड कर सकते आप, तो दो सौ इक्यावन लोगों को लगभग ऐड किया गया था। जैसे ही ऐड किया फटाफट मैसेज आने शुरू हो गए और जस्ट बाद उसको लॉक भी कर दिया गया, लेकिन फिर भी लोगों ने कुछ ना कुछ भेज ही दिया, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि Artical 370 पूरी तरह से नहीं ख़त्म हुआ है। जी हाँ, कुछ लोग चारों तरफ चिल्ला रहे हैं कि धारा 370 ख़त्म हो गई, ख़त्म हो गई, ख़त्म नहीं हुआ है। धारा 370 का जो गड़बड़ भाग था वो ख़त्म हुआ है। मतलब इसमें सब कुछ ख़राब ही नहीं था, इसमें कुछ अच्छा भी था। जो 370 है ये तीन पार्ट में बांटा गया था। तीन पार्ट में से दो पार्ट बांट ख़त्म कर दिया गया है। पहला पार्ट ख़त्म करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। पहला पार्ट का मतलब ये था कि संघ सूची और समवर्ती सूची पर भारत की सांसद कानून बना सकती है और उस कानून को राष्ट्रपति जी जम्मू कश्मीर की जो राज्य सरकार है उससे मिल करके उसको जम्मू कश्मीर पर लागू करवा सकते हैं, ये कहा गया था। और ये भी कहा गया था पहले में भाग में 370 में कि जम्मू कश्मीर भारत का एक अभिन्न अंग है। जी हाँ बिल्कुल, तो इसको कैसे ख़त्म किया जा सकता है? जम्मू कश्मीर भारत का एक अभिन्न अंग था, है और रहेगा। तो पहला भाग वैसे का वैसे रहेगा, इसमें का दूसरा और तीसरा भाग को ख़त्म किया गया है। और ख़त्म होने के बाद क्या-क्या ख़त्म होगा वो भी आप सुन लीजिएगा। यहाँ पर जो कुछ भारत के विरोध में नियम थे वो हट चुके हैं। जैसा कि सबसे बड़ी बात तो थी कि जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा मिला हुआ था। अब जम्मू कश्मीर राज्य नहीं रह गया, जम्मू कश्मीर एक यूनियन टेरिटरी बन चुका है। यानी कि ये एक प्रकार से क्या बन गया है, जैसे दिल्ली वगैरह है वैसे दिल्ली पांडुचेरी की तरह ये आपका एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया। ठीक है, तो अब कुल मिलाकर के भारत में 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश हो चुके हैं। और यहाँ की एक सबसे बड़ी गड़बड़ नियम ये था कि यहाँ पर धारा 356 नहीं लागू होती थी, यानी कि जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति का शासन लागू नहीं हो सकता था। जम्मू कश्मीर में 356 तो लागू नहीं हो सकती थी, आप जान ही लिए। और इस कारण राष्ट्रपति के पास जम्मू कश्मीर के राज्य के संविधान को बर्खास्त करने का अधिकार भी नहीं था। जम्मू कश्मीर के नागरिकों के पास दोहरी नागरिकता होती थी, एक भारत की नागरिकता और एक जम्मू कश्मीर की नागरिकता। भारत की सांसद जम्मू कश्मीर के संबंध में अत्यंत सीमित क्षेत्र में कानून बना सकती थी, ये पहले की बात है। और जम्मू कश्मीर में आपके राष्ट्रीय, यानी कि आप सभी के राष्ट्रीय तिरंगे, हम सभी के तिरंगा जो है उसका अपमान करना वहाँ पर अपराध नहीं था। और इसी कारण वहाँ के जो ये पालतू कुत्ते थे वो इसका अपमान करते आए थे। और इतना ही नहीं, यहाँ पर और भी बहुत कुछ था। जम्मू कश्मीर का अपना अलग से राष्ट्रीय ध्वज था। जम्मू कश्मीर के नागरिकों को विशेष अधिकार मिला हुआ था। और जो पैंतीस ए था, उसमें पैंतीस ए के अंतर्गत ये नियम था धारा पैंतीस ए में कि जम्मू कश्मीर के बाहर का कोई भी व्यक्ति जम्मू कश्मीर में ना तो जगह ज़मीन खरीद सकता है, ना वहाँ अस्थायी रूप से रह सकता है। सबसे इतना ही नहीं, सबसे बड़ी विडंबना ये भी थी कि जम्मू कश्मीर की अगर कोई भी लड़की किसी बाहरी, यानी कि जैसे आप कोई भी राज्य ले लीजिए, दिल्ली, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, कहीं के किसी लड़के से शादी कर लेती है तो उसकी जम्मू कश्मीर की नागरिकता ख़त्म कर दी जाती थी। और अगर वहाँ का मतलब लड़की शादी कर ली तो उसकी नागरिकता ख़त्म कर दी जाती थी और वहाँ के लड़कों को किसी दूसरे जगह पर शादी करने का कोई अधिकार था ही नहीं। इसके अलावा आप यहाँ पर इसीलिए ये सब देख रहे होंगे, मेरे कुंवारों करो तैयारी, कश्मीर में हो सकती है ससुराल तुम्हारी। इसका रीज़न आप लोग समझ रहे हैं, जिन लोगों ने इसको लिखा उन्हें मालूम है कि इसका मतलब क्या है। इसके अलावा अगर आगे बात करें तो भारतीय संविधान की धारा 360, इसके अंतर्गत देश में वित्तीय आपातकाल लगाने का प्रावधान है, लेकिन वह भी जम्मू कश्मीर पर मान्य नहीं था। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे कानून थे जो कि भारत के लिए बिल्कुल भी सही नहीं थे और उनको आज हटा दिया गया है। अब जम्मू कश्मीर का कोई विशेष राज्य का दर्जा नहीं होगा। जम्मू कश्मीर में एकल नागरिकता होगी, वह भी सिर्फ भारत की नागरिकता। इसके अलावा वहाँ पर आपातकाल लागू किया जा सकेगा और राष्ट्रपति शासन लागू हो सकेगा। कुल मिलाकर के जैसे दिल्ली में हालात हैं, दिल्ली पांडुचेरी आपने देखा होगा जिस तरह से शासन होते हैं वहाँ पर, जो नियम कानून होता है दिल्ली में वैसे ही वहाँ पर भी होगा। भारत का तिरंगा हाई कोर्ट पर कल ही फहरा दिया गया। अभी तक वहाँ पर भारत का तिरंगा फहराना उन लोगों की नज़र में अपराध होता था जो वहाँ के पालतू थे, लेकिन अब उनकी कम चलने वाली है। हाँ जी बिल्कुल, जो वहाँ की कुछ कट्टरपंथी पार्टी हैं वो अभी कहीं जाएंगी नहीं, उनको चुनाव लड़ने का अधिकार है, यानी कि महबूबा जी अपना सरकार बना सकती हैं, लेकिन उनके पास कुछ सीमित अधिकार होंगे, जो मन वो करें, अब ये नहीं होगा। इसके अलावा वहाँ पर आरटीआई और सीएजी कानून जैसे कानून लागू नहीं होते थे। जम्मू कश्मीर से आप किसी भी प्रकार की सूचना नहीं प्राप्त कर सकते थे, कोई भी नहीं प्राप्त कर सकता था इंडिया का। वहाँ पर सीएजी ये भी कानून लागू नहीं हो सकता था।
जम्मू कश्मीर में महिलाओं पर शरीयत कानून लागू है और कश्मीर में पंचायत को अधिकार प्राप्त नहीं है। इसके अलावा और भी बहुत कुछ था वहाँ पर। एक सबसे बड़ी विडंबना ये भी थी कि धारा 370 की वजह से कश्मीर में रहने वाले किसी भी पाकिस्तानियों को, उन हरामखोरों को भी भारतीय नागरिकता मिल जाती थी। मतलब कि अगर कश्मीर में कोई भी पाकिस्तानी आके रहने लगता था तो उसको भारतीय नागरिकता खुद ब खुद दे दी जाती थी। ये सबसे बुरी बात थी और इसी के आड़ में वहाँ पर ये इनके आका लोग मिल करके अपना धंधा चलाते थे। लेकिन अब ये धंधा नॉर्मल होने वाला है। नॉर्मली क्या, अब ये लगभग ख़त्म ही हो जाएगा। तो बहुत बहुत thank you आप सभी को। आप लोगों ने देखा होगा ये चुटकुल्ले की नज़र से, लेकिन इन चुटकुल्लों में बहुत कुछ जानकारी भी छिपी थी, आपने देख लिया। कमेंट करके ज़रूर बताना कैसी लगी आपको जानकारी। और हाँ, इन मज़ेदार जानकारियों को अपने दोस्तों में अवश्य शेयर करिएगा, बिना शेयर किए मत भूलिएगा। Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया।